नमस्कार, मैं हूं kamal shrimali. आप सभी का स्वागत, अभिनंदन हमारे चैनल में और brahaspati के राशि परिवर्तन के इस एपिसोड में। 5 नवंबर 2019 को brahaspati धनु राशि में प्रवेश किए और 30 march 2020 को brahaspati अगली राशि अर्थात मकर राशि में प्रवेश कर जाएंगे। सामान्य तौर पर brahaspati को 12 माह से ज़्यादा समय लगता है एक राशि को चेंज करने में, एक राशि को पार कर जाने में, लेकिन ऐसा बहुत कम होता है जब brahaspati अतिचारी होते हुए बहुत ज़्यादा तेज गति से भागते हुए अगली राशि में पहुंच जाते हैं। ऐसा आपने 2019 में भी देखा है और ऐसा आप 2020 में भी देखने जा रहे हो। 30 march 2020 को brahaspati मकर राशि में प्रवेश करके वापस वक्री होते हुए अर्थात फोर्टीन्थ मई, 14 मई 2020 को brahaspati वक्री होते हुए वापस 30 जून 2020 को अपनी धनु राशि में लौट आएंगे। तो ये जो 93 डेज मिलेंगे brahaspati को मकर राशि में, वो आपकी राशि को क्या प्रतिफल देने वाले हैं, क्या अनुभव देने वाले हैं, क्या रिजल्ट देने वाले हैं, इसी का विश्लेषण करने के लिए मैं आपके सामने हूं। महाभारत के अनुसार brahaspati महर्षि अंगिरा के पुत्र हैं। पौराणिक शास्त्रों के brahaspati ग्रह ब्रह्मा जी का भी प्रतिनिधित्व करते हैं, अर्थात पौराणिक शास्त्रों के अनुसार brahaspati ग्रह ब्रह्मा जी का एक प्रकार से रिप्रेजेंट करते हैं आपकी धरती पर। शास्त्रों में brahaspati को अर्थात guru को शील और धर्म का अवतार माना गया है। brahaspati को vedic jyotish में आकाश का तत्व माना गया है, अर्थात वो वायु तत्व आकाश तत्व के स्वामी हैं। इसका गुण विशालता, विकास और व्यक्ति की kundali और जीवन में विस्तार का संकेत होता है। brahaspati पिछले जन्मों के कर्म, धर्म, दर्शन, ज्ञान और संतान से संबंधित विषयों का संतुलन का प्रतिनिधित्व भी करते हैं। यह शिक्षण, शिक्षा और ज्ञान के प्रसार से संबंधित भी है। जिनकी kundali में brahaspati उच्च के होते हैं, वे मनुष्य जीवन की प्रगति के साथ-साथ कुछ मोटे या थुलथुले अर्थात वसायुक्त होते चले जाते हैं, किंतु उनका साम्राज्य और स्मृति उतनी ही ज्यादा बढ़ती चली जाती है। मधुमेह का सीधा संबंध आपकी जन्म kundali में, आपकी kundali में brahaspati से माना गया है। पारंपरिक हिंदू jyotish के अनुसार brahaspati की पूजा आराधना पेट को प्रभावित करने वाली बीमारियों से छुटकारा दिला सकती है तथा पापों का शमन कर सकती है। कर्क राशि में brahaspati उच्च के हो जाते हैं और मकर राशि में brahaspati नीच राशि में चले जाते हैं। brahaspati धनु और मीन राशि के स्वामी हैं। सूर्य, चंद्रमा और मंगल के साथ में इनकी मित्रता है तो शुक्र और बुध के साथ में शत्रुता का संबंध रखते हैं, शत्रुवत व्यवहार करते हैं। राहु, केतु और शनि के साथ इनका तटस्थ संबंध है, अर्थात न्यूट्रल संबंध है।
Brahaspati प्रथम, पंचम, नवम और दसम भावों के कारक ग्रह हैं, अर्थात इन चार भावों का कारक ग्रह Brahaspati को प्राप्त है और इन्हीं चार भावों में स्थित Brahaspati जातक को धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष यह चार प्रकार के पुरुषार्थ प्रदान करते हैं। Brahaspati मानव की भौतिक क्षेत्र में ही उन्नति नहीं करते, बल्कि आध्यात्मिक क्षेत्र में भी जातक को ज्ञान की चरम सीमा पर, एक्सट्रीम पर पहुंचा देते हैं। चंद्र लग्न अर्थात राशि से दूसरे, पांचवें, सातवें, नौवें और ग्यारहवें भाव में अर्थात सेकंड, फिफ्थ, सेवंथ, नाइन्थ और इलेवेंथ हाउस में जब जब भी Brahaspati गोचरवश आएंगे, Brahaspati सदैव पॉजिटिव फल प्रदान करेंगे, अर्थात शुभ फल ही देते हैं। लेकिन ये Brahaspati, ये Brahaspati तो नीच राशि के हैं, तो ऐसी स्थिति में कुछ कमी के साथ में शुभ प्रभाव देंगे। मान लीजिए आपको किसी से एक लाख रुपए लेने थे तो उसने एक लाख रुपए पूरे नहीं दिए, कुछ परसेंट, कुछ परसेंट, कुछ पैसा अपने पास रोक करके बाकी आपको दे दिया, तो कुछ कमी के साथ में शुभ प्रभाव आपको मिला। तो ऐसा ही सब कुछ जहां जहां Brahaspati की दृष्टि पड़ेगी वहां पर क्या इंपैक्ट आपको पड़ेगा यह सब भी हम देखेंगे। तो सेकंड, फिफ्थ, सेवंथ, नाइन्थ और इलेवेंथ के अलावा शेष भावों में उसका फल अर्थात Brahaspati का फल सामान्य या अशुभ माना गया है। Brahaspati के राशि परिवर्तन से वृषभ राशि, कर्क राशि, कन्या राशि, धनु राशि और मीन राशि के व्यक्ति, मीन राशि के जातक विशेष लाभ में रहेंगे, विशेष रूप से प्रभावित होंगे। Brahaspati के मकर राशि में प्रवेश करने पर वृषभ राशि को पंचम दृष्टि से Brahaspati देखेंगे, कर्क राशि को सप्तम दृष्टि से देखेंगे और कन्या राशि को नवम दृष्टि से Brahaspati दृष्टिपात करेंगे। Brahaspati देव जहां जहां भी दृष्टिपात करते हैं, जहां जहां भी दृष्टि देते हैं, वहां वहां अपना शुभ प्रभाव दिखलाते हैं। Brahaspati जिस भाव पर बैठते हैं उस भाव का भला नहीं करते, लेकिन जहां देखते हैं, जिस राशि को देखते हैं, उस राशि का बहुत ज्यादा शुभता देते हैं, उस राशि का बहुत ज्यादा भला करते हैं, शुभ करते हैं। तो इस राशिफल में भी हमने जो विश्लेषण किया है, जहां पर Brahaspati बैठेंगे उसका क्या इंपैक्ट देंगे और जहां जहां पर Brahaspati देखेंगे, अर्थात Brahaspati अपने पंचम दृष्टि से, सप्तम दृष्टि से और नवम दृष्टि से देख देख करके जिस राशि को भी देखेंगे, आपकी राशि में स्थित होकर के आपकी राशि से Brahaspati जहां पर भी होंगे वहां से जिस राशि को भी इंपैक्ट देंगे उसका आपको क्या प्रभाव मिलेगा, शुभ प्रभाव मिलेगा या अशुभ प्रभाव मिलेगा, यह सब कुछ विश्लेषण आप देखेंगे इस राशिफल में Brahaspati के इस गोचर के एपिसोड में। 30 march 2020 को Brahaspati ग्रह मकर राशि में प्रवेश कर जाएंगे और 30 जून 2020 तक मकर राशि में ही भ्रमण करते रहेंगे। Brahaspati देव के इस राशि परिवर्तन का प्रभाव सभी राशियों पर होगा।
तो आइए इस rashifal के माध्यम से डालते हैं उन प्रभावों पर एक नजर कि आपके जीवन में आपकी राशि पर क्या मिलने वाला, शुभ या अशुभ, लाभ या हानि, यश या अपयश। आइए अब बात करते हैं आपकी राशि के बारे में, वृश्चिक राशि के बारे में। राशि से सेकंड हाउस का स्वामी और राशि से फिफ्थ हाउस का स्वामी दोनों ही भाव का अधिपति brahaspati है और इस समय 30 march 2020 को brahaspati आपकी राशि से थर्ड हाउस में अर्थात पराक्रम भाव में brahaspati का प्रवेश विशेष लाभकारी नहीं होगा, बहुत ज्यादा शुभ नहीं रहेगा। इस भाव में brahaspati के प्रवेश होने से सप्तम भाव अर्थात गृह सुख, नवम भाव अर्थात भाग्य का भाव और साथ साथ एकादश भाव अर्थात लाभ का भाव प्रभावित होंगे। brahaspati के इस gochar के कारण छोटे भाई बहनों के साथ में परेशानी हो सकती है। कुछ व्यक्तियों को अपने निवास स्थान में परिवर्तन करना पड़ सकता है। पुरुषार्थ शक्ति में अर्थात एनर्जी लेवल में, बाहुबल में और साथ ही साथ आत्मविश्वास में कमी आ सकती है। जो लोग विद्यार्थी हैं उनको शिक्षा क्षेत्र में असंतुष्टि रहेगी। घर, परिवार और धन संपत्ति भी निर्बल रहेगी। शिक्षा भाव में असंतुष्टि इसलिए कि शिक्षा भाव से एकादश भाव में brahaspati विराजमान है जो कि नीच राशि के हैं और शिक्षा भाव का अधिपति कौन है? brahaspati है। तो ऐसी स्थिति में शिक्षा क्षेत्र में भी असंतुष्टि प्राप्त होगी। घर, परिवार और धन संपत्ति पक्ष भी कमजोर रहेगा, निर्बल रहेगा। लेकिन आपको बुद्धिबल प्राप्त होगा, नए नए आइडियाज आपको मिलेंगे, लेकिन आप उसका फायदा नहीं उठा सकेंगे, उपयोग नहीं कर पाएंगे, उल्टा उस आइडिया का दुरुपयोग करके अपना नुकसान करेंगे, नुकसान उठाएंगे। अब बात करते हैं brahaspati की दृष्टियों की, क्योंकि brahaspati की दृष्टि जहां जहां होती है वहां शुभ होता है। brahaspati जिस भाव पर स्थित होता है उस भाव का ज्यादा भला नहीं करता है। तो brahaspati स्वयं पंचमेश होकर के अपनी पांचवी दृष्टि से सप्तम भाव को देखेंगे, इसलिए कुछ कमजोरी के साथ में, कुछ वैचारिक मतभेद के साथ में, कुछ वैमनस्यता के साथ में दाम्पत्य सुख प्राप्त करेंगे। रोजगार में भी बहुत परिश्रम से सफलता प्राप्त होगी। धन और मान सम्मान में हानि हो सकती है, अर्थात हानि होने का मतलब यहां बदनामी से हो सकता है, नुकसान होने से हो सकता है। खानदान वालों के साथ में, परिवार वालों के साथ में भी झगड़ा फसाद हो सकता है, लड़ाई झगड़ा हो सकता है, मनमुटाव हो सकता है, मतभेद उभर उभर करके सामने आ सकते हैं। जो आपके सर्कल वाले हैं, जो आपके मित्र हैं, जो आपके कोलीग्स हैं या जो आपके छोटे भाई बहन हैं, उनका भी अनिष्ट हो सकता है, नुकसान हो सकता है। और इस gochar में आपको शारीरिक पीड़ा अधिक रहेगी, तो ये सावधानी पूर्वक आपने अपनी हेल्थ को मेंटेन करने का प्रयास करना है।
अब बात करते हैं सातवीं दृष्टि की। Brahaspati की सातवीं दृष्टि उच्च भाव पर है। भाग्य भाव को Brahaspati देखेंगे, इसलिए उत्तम भाग्य का लाभ और धर्म का पालन आप बहुत अच्छे रूप से, श्रेष्ठ रूप से करेंगे। इस अवधि में आप धार्मिक कार्यों में, धार्मिक महोत्सव में बहुत बार हिस्सा लेंगे या बढ़ चढ़ करके हिस्सा ले सकते हैं। आइए अब बात करते हैं Brahaspati की नवम दृष्टि की। तो Brahaspati की नवम दृष्टि लाभ भाव पर दृष्टिपात करने से रोजगार में झंझट, व्यवधान या समस्याएं उत्पन्न होगी। नौकरी छूट जाने तक की संभावनाएं बन सकती है, ये नौबत आ सकती है। और जो गवर्नमेंट सर्वेंट है, राज्य कर्मचारियों की ओर से भी आपका विरोध हो सकता है। व्यवसाय करने वाले जो भी जातक हैं उनको अपने काम की गति बढ़ाने की जरूरत है, अन्यथा कई नई प्रकार की चुनौतियां, कई नई नई चुनौतियां आपके सामने आ सकती है। इस समय काल के दौरान आपके अंदर टाल मटोल करने की भावना अधिक बलवान हो जाएगी। आप हर काम को कल पर टालने की कोशिश करेंगे। इस अवधि में यात्राएं लाभदायक नहीं हो जाएंगी, लाभदायक नहीं हो पाएंगी, लेकिन फिर भी आर्थिक लाभ या आर्थिक राहत आपको अवश्य प्राप्त होगी। आपको समझने की जरूरत है, क्योंकि परिणामों की वजह आप ही होंगे। खुद को श्रेय देना, खुद की वाहवाही लूटना या खुद की बड़ाई करना, अपने आप को बढ़ा चढ़ा करके बताना, लोगों को दोषी ठहराना, ये बिल्कुल गलत है। इसलिए जितना हो सके खुद को या खुद के व्यक्तित्व को निखारने का प्रयास करें। आपको Brahaspati के उपाय करने की ज़्यादा ज़रूरत है और Brahaspati के उपाय करने से अशुभता में कमी प्राप्त होगी, अर्थात Brahaspati के उपाय करने से जो नेगेटिविटी है वो नियंत्रित हो सकती है, इसलिए उपाय जरूर करें। आइए अब बात करते हैं Brahaspati की शांति के उपायों के बारे में। अगर आप Brahaspati के दुष्प्रभाव से पीड़ित हैं तो अब मैं जो आपको उपाय बताने जा रहा हूं वो आपको अवश्य ही करने चाहिए। सबसे पहले दस अवतार विष्णु कवच धारण करें। विष्णु के दस रूप हैं, इसलिए दस अवतार विष्णु कवच होता है। अर्थात विष्णु में जो जो भी पॉजिटिविटी है वो पॉजिटिविटी, वो सकारात्मकता आप अपने जीवन में प्राप्त कर सकें। और Brahaspati के लिए, Brahaspati के दोष निवारण के लिए भी विष्णु की पूजा उपासना करने का विधान है। और या फिर आप लक्ष्मी नारायण कवच धारण कर सकते हैं, अर्थात विष्णु और लक्ष्मी दोनों का एक साथ कवच, अर्थात Brahaspati के दोष निवारण तो होंगे ही होंगे, साथ साथ में लक्ष्मी जी की कृपा भी प्राप्त हो जाएगी। और इसीलिए लक्ष्मी और विष्णु की एक साथ पूजा करने को लक्ष्मी नारायण कहा जाता है, लक्ष्मी नारायण की पूजा उपासना कही जाती है। तो लक्ष्मी नारायण कवच या दस अवतार विष्णु कवच जो भी आप प्राप्त करना चाहें उसके लिए जोधपुर ऑफिस में आपने संपर्क करना है।
अपना नाम, अपना पिता का नाम, माता का नाम, गोत्र, कास्ट, एड्रेस, ये सब कुछ बताना पड़ेगा। और जो विवाहित स्त्रियां हैं वो अपने लिए कवच बनवाना चाहती है तो अपना नाम, अपने पति का नाम, ससुराल का गोत्र, क्योंकि जब कोई शादी होती है तब कन्यादान होता है तो एक गोत्र से दूसरे गोत्र में कन्या का दान होता है, इसलिए ससुराल का गोत्र लगेगा। तो आपकी कास्ट, ससुराल का गोत्र, एड्रेस, वो सब संकल्प में काम आएगा, अर्थात आपके नाम से ही पूजा होगी, आपके नाम से ही सब कुछ होगा और वो आपके ही काम आएगा। और इसके लिए आपने सब संपर्क स्थापित करना है और जो कुछ भी जानकारी आपसे मांगते हैं वो जानकारी आपको देनी है। अब बात करते हैं दूसरे उपाय की। Brahaspati ग्रह के यंत्र की अंगूठी बना करके धारण कर सकते हैं। आपने देखा होगा बहुत से लोग श्री यंत्र की मुद्रिका पहनते हैं, बगलामुखी यंत्र की मुद्रिका पहनते हैं, चौतीसा यंत्र की, छत्तीसा यंत्र की, पिरामिड ग्रह की मुद्रिका, सरस्वती यंत्र की मुद्रिका, यह सब कुछ लोग पहनते हैं। और या फिर जो आपकी राशि है, राशि से संबंधित ग्रह की अंगूठी बना करके अर्थात उस ग्रह के यंत्र की अंगूठी बना करके पहनना हमेशा शुभ रहता है, अच्छा रहता है। तो यदि आप Brahaspati से संबंधित दोष से पीड़ित हैं तो ऐसी स्थिति में आपको Brahaspati ग्रह के यंत्र की अंगूठी धारण करनी चाहिए। और या फिर जो जातक पेंडल पहन सकते हैं, पेंडल पहनना चाहें, वो Brahaspati ग्रह के यंत्र के साथ में पुखराज या सुनेला, अर्थात Brahaspati का जो रत्न होता है वो होता है पुखराज और उसका उपरत्न होता है वो सुनेला। तो जो पुखराज को धारण नहीं कर सकते हैं अर्थात एफोर्ड नहीं कर सकते हैं, वो उसका सब्स्टिट्यूट अर्थात सेमी प्रेशियस स्टोन सुनेला वो जड़वा करके भी धारण कर सकते हैं, उससे भी राहत मिलेगी। Brahaspati ग्रह का पिरामिड या नवग्रह पिरामिड अपने शयन कक्ष में रखें, जहां पे आप सोते हैं वहां साइड टेबल पे इसको रखा जाता है। यह कॉस्मिक एनर्जी से संबंधित है। जब भी कोई भी ग्रह राशि परिवर्तन करता है, चेंज होता है, तो उसका असर सबसे पहले आपके दिमाग पर होता है, आपके मन और मस्तिष्क पर होता है। तो उसकी प्रतिकूलता से आप आंदोलित होंगे और जब मन और मस्तिष्क पर उसका प्रतिकूल प्रभाव ज़्यादा हो जाएगा तब आपके शरीर पर होने लगेगा। तो ऐसी स्थिति में उस ग्रह का शमन करने के लिए, उस ग्रह की पीड़ा का दोष निवारण करने के लिए जो पिरामिड आप स्थापित करेंगे, रखेंगे, वो आपको नेगेटिविटी से बचाएगा। अर्थात आपकी माइंड, बॉडी और सोल तीनों चीज़ें टोन अप रहेगी। इससे उन ग्रहों का नेगेटिव इंपैक्ट आपके मन, मस्तिष्क पर और शरीर पर नहीं हो पाएगा। अब बात करते हैं अगले उपाय की, चतुर्थ उपाय, चौथा उपाय। पारद विष्णु की प्रतिमा अपने घर की पूजा में स्थापित करें। नित्य प्रतिदिन उस पर अभिषेक करें। वो अभिषेक जल से हो सकता है, दूध और जल मिला करके हो सकता है, पंचामृत से हो सकता है, या जल में थोड़ा सा इत्र डाल करके उससे हो सकता है। और अभिषेक करते समय ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का मन ही मन उच्चारण करते रहें, जाप करते रहें।
Brahaspati ग्रह का रत्न पुखराज या उसके अभाव में सुनहला पहन सकते हैं। गुरुवार के दिन अर्थात थर्सडे को, जिसे आम भाषा में वीरवार भी बोलते हैं, बृहस्पतिवार भी बोलते हैं, इस दिन आपने गाय को गुड़ या केला खिलाना चाहिए। और हर गुरुवार को आपने गुड़, केला, चने की दाल, कोई भी पीली वस्तुओं का दान करना चाहिए, चाहे वो सोना भी हो सकता है, केसर भी हो सकता है, पीले वस्त्र भी हो सकते हैं, संतरा भी हो सकता है, पपीता भी हो सकता है। तो जो भी पीली वस्तुएं हो वो आप दान कर सकते हैं। अब बात करते हैं मंत्र जाप की। जो कोई भी जातक पूजा पाठी है अर्थात रोजाना वो पूजा पाठ करते ही अपने इष्ट का मंत्र का जाप करते हैं या कोई और स्तोत्र का पाठ करते हैं, उन लोगों के लिए मंत्र जाप करना बहुत ज़्यादा इजी है, बहुत शुभ है, बहुत अच्छा है। तो Brahaspati के लिए जो मंत्र होता है एकाक्षरी बीज मंत्र, ओम ब्रह्म बृहस्पते नमः, इस मंत्र का जाप करें। और या फिर Brahaspati का बीज मंत्र होता है ओम ग्राम ग्रीम ग्राम सह गुरुवै नमः, इस मंत्र का जाप करके भी आप Brahaspati की प्रतिकूलता का शमन कर सकते हैं, राहत प्राप्त कर सकते हैं। तो ये था आपकी राशि के लिए Brahaspati का मकर राशि में gochar कैसा रहेगा, शुभ या अशुभ। आपको बतलाने का उद्देश्य यही था कि आप आने वाले समय को अभी से ही जान लें और यदि अच्छा होने वाला है तो प्लान करें और यदि नेगेटिव आपको फल मिलने वाला है तो पहले से ही सावधान हो जाएं। जो कुछ भी आप सावधानी कर सकते हैं, जो कुछ भी आप सावधानी रख सकते हैं, उसके लिए दिमाग के घोड़े दौड़ाएं और उस नेगेटिविटी को, उस जो खराबी को या उस प्रतिकूलता को जितना नियंत्रित कर सकते हैं वही आपका बचाव है। और जो भी मैंने उपाय बतलाए हैं वो उपाय करने का प्रयास आपको करना चाहिए और जरूर करना चाहिए। जीवन में उतार चढ़ाव तो आते ही रहते हैं, जीवन कभी भी स्थिर नहीं है और इसीलिए जीवन में सामान्य तौर पर बोला जाता है कि व्यक्ति जीवन में सांप सीढ़ी का गेम खेलता रहता है, सांप सीढ़ी का खेल उसकी ज़िंदगी में चलता रहता है। व्यक्ति अगर बीच रास्ते में है और फिर उसको कहीं न कहीं से नीचे आना पड़ा तो क्या होगा, उस व्यक्ति को वापस वो सीढ़ियां चढ़नी ही पड़ेगी और यदि वो छोड़ देता है उस गेम को तो वापस उसको एबीसीडी से स्टार्ट करना पड़ेगा। बचपन से ही हमें हमारे पेरेंट्स सांप सीढ़ी का गेम ला करके देते हैं ताकि खेल खेल में हम समझ पाएँ कि जीवन इसी ढंग से निरंतर उतार चढ़ाव के रूप में दृष्टिगोचर होता है। व्यक्ति को निरंतर प्रयास करना ही होता है, जीतने के लिए उसे बार बार नीचे आना पड़ता है, लेकिन उतनी ही पूरी हिम्मत के साथ में, उतनी ताकत के साथ में वापस ऊपर चढ़ना होता है। तो आपके जीवन में भी ये समस्याएं यदि आती है, आपके जीवन में भी ऐसी स्थिति आ जाती है कि अब आप क्या करें, तो ऐसी स्थिति में आप jyotish की सलाह ले सकते हैं, अपनी kundali का विश्लेषण करवा सकते हैं। तो आने वाले समय में आपके साथ में क्या होने वाला है, आप ऊंचाई पर चढ़ने वाले हैं या वापस नीचे की ओर आने वाले हैं, ये एक प्रकार से आपको आइडिया लग सकता है।
तो उस आधार पर आप अपने जीवन को प्लान कर सकते हैं निरंतर ऊपर चढ़ने के लिए। यदि डाउनफॉल है तो उसके लिए क्या आप समझदारी करें, क्या आप उपाय करें ताकि वो डाउनफॉल नियंत्रित किया जा सके, कम से कम डाउनफॉल का शिकार हो। ऊंचाई का उतना ही फायदा उठाने के लिए आपको ज़्यादा प्रयास करने होंगे ताकि आपको उस समय का सबसे बेटर रिजल्ट प्राप्त हो, सबसे ज़्यादा बेटर उसका फायदा मिल सके। और इसके लिए जो स्क्रीन पर नंबर दिए हुए हैं उस स्क्रीन के नंबर पर आप संपर्क करें। यदि आप मुझसे मिलना चाहते हैं तो अपॉइंटमेंट फिक्स कर सकते हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेंसी के माध्यम से बात करना चाहते हैं तो भी अपॉइंटमेंट फिक्स कर सकते हैं और सामान्य जानकारी चाहिए तो भी आप उस नंबर पर संपर्क करके जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो इस एपिसोड में बस इतना ही। आज्ञा दीजिए, स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, अपना अपने परिवार का बहुत बहुत ख्याल रखें। आप सभी को हमारा नमस्कार, शुभकामनाएं, ईश्वर आपकी रक्षा करे। धन्यवाद।